जारखन से एक ऐसी खबर निकल कर सामने आई जिसने सिर्फ हिंदुस्तान नहीं बलकि पूरी दुनिया में खलबली मचा दी और खबर थी एक विदेशी महिला से जुड़ी हुई एक स्पैनिश महिला जो अपने पती के साथ भारत के यात्रा पर आई थी लेकिन जारखन में उसके साथ सामोहिक दुष्कर्म किया गया साथ आरोपियों ने उसके साथ दुष्कर्म किया यह पूरी खबर क्या थी और उसके बाद अभी इस पर क्या अपडेट है आरोपि कहां पर है और अब कारवाई किस लेवल पर चल रही है सब कुछ आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूं सबसे पहले मैं आपको यह बता तूँ इसले बता दू बाइक यात्रा पर अपने पती के साथ इससे पहले भी इरान, इराग कई ऐसे देशे जिनकी यात्रा कर चुकी है वो पाकिस्तान भी गई थी और फिर जुलाई का महीना बताया गया जब वो भारत आ गई लेकिन जब वो जारखंड पहुंची, जारखंड के दुमका में वो मौजूद थी और बहाँ पर उसके साथ ये सामोहिक दुशकर्म किया गया और ये बात सबके सामने कैसे आई? उस महिला ने खुद अपने इंस्टेग्राम अकाउंट से एक स्टॉरी डाली, एक स्टॉरी पोस्ट की और उस पर उसने सवाल भी किया कि भारत में तो आतिती देवो भवा होता है ना, फिर जारखंड में हमारे साथ ये क्यूं हुआ? अब उस महिला की तरफ से ये जो पूरी स्टॉरी है वो बताई गई है, एक एक डीटेल जो इस पूरी ख़वर को लेकर मेरे पास है, वो पूरी रिसर्च करके मैं आपके लिए आई हूँ, वो मैं आपके सामने रखने वाली हूँ, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दू बाइक से अभी तक पूरी कर चुकी है, दोनों ने यानि की पती और पत्नी ने अलग-अलग मोटर साइकल रखी है और इसी तरह वो अलग-अलग देशों के यात्रा करते हैं, इराक, इरान, साओधी अरब के बाद वो पाकिस्तान पहुंचते हैं और पाकिस्तान से 8000 किलो महिना जब शुरू हुआ वो श्रिलंका भी जाने की उनकी खबर सामने आई, फिर पश्चिम मंगाल होते हुए नेपाल उन्हें पहुंचना था और यहां के लिए उन्होंने यह जारखन वाला रास्ता चुना, यानि कि अब इसके बाद उन्हें नेपाल जाना था, उन्हे आप बीती बताई है, यानि कि अब चुकि जब उससे अस्पताल पहुंचाया गया, उसके बाद पुलिस इंवेस्टिगेशन इस पूरे मामले को लेकर शुरू हुए, उन्हें से अभी तक की जानकारी है कि तीन पकड़े जा चुके हैं, बाकियों की तलाज भी लगातार रहे हैं, वो ये अपील करती है कि आप लोग जादा से जादा इस फोटो को पहुंचाएं, जिससे कि ये आरोपी भी जिसने मेरे साथ इतना गलत काम किया, वो पकड़ में आ सके, उस महिला ने आप बीती क्या बताई है, ये रेकॉर्ड में है, वो मैं आपको बताती हूँ वो महिला कहती है कि मेरे पती को बान दिया गया और जो ग्यांग रेप कर रहे थे, आप जरा सोचिए कि ग्यांग रेप करने वाले उसे लगातार पीट रहे थे, उसने ये कहा कि उस रात उसे ऐसा लगा कि वो उसे जान से मारने वाले हैं, यानि कि उसकी हत्या कर देंगे, लेकिन उस जिन्दा बची इसके लिए उसने उपर वाले को उसके लिए शुक्र गुजार भी उसने बताया हाला कि उसने बाद में ये कहा कि उसके बाद जब चुकि उसके पती के हाथ पैर बांधिये गए उसके बाद जब वो पुलिस टेशन गए तब इस पर investigation शुरू ही अब मैं आपको ये बता दूँ कि इस वक्त भारती जनता पार्टी बहुत हमलावर है उसकी कारण एक तो ये कि किसी भी महिला के साथ अगर हिंदुस्तान में और आप सूचे कि कोई महिला जो बाहर से हमारा देश घूमने के लिए आ रही है भारत अगर देखेंगे अलग-अलग राज्यों में बड़ी तादाद में विदेश से हमने देखा है हर महीने हर सप्ता जो मेहमान है वो पहुंचते हैं और उसके बाद क्योंकि भारत की संस्कृति के साथ साथ कहीं सारी ऐसी जगा है जिस की छवी पर question mark विदेशी लेवल पर जो दुनिया के पटल पर है वो जरूर होगा इसलिए बीजपी सरकार इस मुद्दे को लेकर जारखन सरकार पर इस वक्त बहुत जादा हमलावर है वहाँ पर जगा जगा पर प्रदर्शन की तस्वीरे सामने आई है जारखन में आपको कि महिला सुरक्षा के नाम पर क्या आप किसी महिला को जो दूसरे देर से आई हुई है क्या आपके राज्य में इस तरह की सुरक्षा मिलती है और फिर लगातार आपको मैं बता दूं कि वो तस्वीरे सामने आई जब पोस्टर जो हैं वो जलाये जाते हैं अलग अलग जग इस मानसिक्ता को भी जरा समझीए कि अगर वो महिला जो विदेश से आई वो अपने इंस्टेग्राम अकाउंट से ये बार शेयर कर रही है कि उसके साथ कितनी घिनोनी हरकत को अंजाम दिया गया तो फिर आप समझीए कि हिंदुस्तान में कितनी तादाद में विदेशी परिटक यहाँ पर पहुँचते है और अगर ये इमेज अगर ऐसी खबर से एक इमेज सेट होने के लिए बाहर जा रही है तो ये हिंदुस्तान के लिए भी बहुत अच्छा नहीं है इसलिए कोशिश यही है और आप मैं आपको बता दूँ कि भारते जनता पार्टी ने पूरी तरह से दबाव बनाया है सरकार पर प्रशासन पर जिससे की उस महिला को इनसाफ मिले और साथी उस महिला को अच्छे से अच्छा इलाज मिले इसकी भी यहाँ पर इसे भी सुनिश्रित किया गया है और जो आरोपिय भी गिरफ्त में नहीं आये हैं उन्हें भी जल से जल पकड़ लिया जाए एक तरफ तो यह खबर है एक तरफ यह कारवाई है लेकिन दूसरी तरफ मैं आपको बता दूँ कि आखिर इस महिला सुरक्षा की मुद्दे को आने वारे समय में ऐसा किसी के साथ फिर ना होने पाए चाहे वो किसी देश से किसी राज्य से क्यों ना हो चाहे वो हिंदुस्तान की ही महिला क्यों ना हो इसे कैसे सुरिश्चित किया जाएगा कहीं सारे सवाल है और इन सवालों के बीच में सवाल ये भी कि जो आरोपी अभी तक गिरफ में नहीं आये हैं उनके गिरफतारी कब होगी क्योंकि अब वो महिला खुद अब चुकि पुलिस भी इस मामले को लेकर जब आप सोचें कि जब खबरे इस तरीके से चल रही है सरकार का जिस पर सवाल उठ रहे हैं तो प्रशासन भी लिहाज़ा आप कारवाई को आगे बढ़ा रहा है लेकिन इतने सारे सवालों के बीच में आखिर इन आरोपियों की गिरफतारी कब होगी है सबसे बड़ा सवाल इस वक्त भी जारगंट से निकल कर सामने आ रहा है कर दो कर दो